नमस्ते दोस्तों, अगर हमें कोई constructive काम करना है, तो उसे समय लगता है, वो काम करना difficult होता है, लेकिन अगर हम destructive याने बुरा काम करते हैं, तो वो तुरंत हो जाता है, उसे कुछ समय नहीं लगता है, वो आसान होता है। मैं इसका आपको एक example देता हूँ, एक छोटे गाउ में electricity नहीं थी, छोटा विलेज था, और इसलिए शाम को 8 बजे लोग सो जाते थे, और सुबह जल्दी ऊट जाते थे, 100 घर थे उस विलेज में, रोज शाम को पूरा अंदेरा हो जाता था और सब सो जाते थे। एक दिन सबको एक आश्चरे वहा, एक ताज्यूब हुआ कि एक घर में थोड़ी रोशनी दिखी, तो सब लोग वहा गये और उन्हें ने देखा कि उस घर के आदमी ने शहर में जाकर एक लैंटन खरीदा था, एक कंडिल और वो उसके घर में लगया हुआ था। अभी वो देखकर लोगों के मन में दो विचार आते हैं, पहला जो सबसे आसान है, आप सब जानते हो कि सब जगा सेम होने के लिए क्या करना चाहिए? दो विचार आते हैं, पहला आसान है, आप सब वो जानते हो, कि इसका लैंटन तोड़ दिया जाए और दूसरा अच्छा होता है लेकिन difficult होता है, वो क्या होता है, कि सब जन शहर में जाकर लैंटन खरे देगे और वो अपने घर पे लगाएंगे ताकि सब जगह सेम हो तो that is the difference between constructive work and destructive work Thank you very much, have a nice day